Good morning my dear student, very very happy. जो आपको आप लोग जानते ही होंगे आज दशहरा है, तो आप लोगों के लिए दशहरा की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और आज के ही दिन हम आप लोगों का शुभारंभ करने वाले हैं। एक आपने देखा होगा कि असत्य पर सत्य की जीत होती है। एक आपने अगर स्टोरी देखी हो, कहाँ पर फेसबुक पर ये लिख दिया था कि भाई जो सत्य पर असत्य की जीत लिखे हुए थे, लेकिन हम बता दें आपको असत्य पर सत्य की जीत हुई थी इस दिन। इतने बड़े बड़े एडिटर होते हैं और ये सभी बकवास न्यूज़ छाप देते हैं, उनको ये नहीं मालूम होता है कि देश के पूरे जो एक दैनिक भास्कर बहुत बड़ा न्यूज़पेपर है, उस फ्रंट पर अगर आप कोई गलत चीज़ छापते हैं तो कितना आपकी रेपुटेशन पर प्रभाव पड़ता है, आप समझ सकते होंगे। तो आज के दिन शाम छः बजे से हम आप लोगों का टेस्ट सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं। जैसे ही आपका कोई भी क्लास, जो कोई भी बुक का चैप्टर कंप्लीट होगा, उसके तकरीबन सौ से पचास क्वेश्चन अगर जितने भी बन पाए हम पे, उन क्वेश्चनों को हम आपको हल कराएंगे और आप लोग उसका टेस्ट देंगे। तो आज दिन भर आपका काम क्या है कि हिस्टोरिकल बैकग्राउंड को अच्छे से पढ़ना, समझना और उसको जब शाम छः बजे से हम लाइव क्लास स्टार्ट करें तो आप लोग उस क्लास को क्या करें, अटेंड करें और उसमें आंसर देने की बहुत बहुत कृपा करें। तो चलिए करते हैं, हम लाइव क्लास लेंगे, यानी हम खुद लाइव आएंगे, आप लोग से बात भी कर सकते हैं, ठीक ना। चलिए तो हम करंट अफेयर्स का क्लास स्टार्ट करते हैं। ये शाम का थंबनेल है तो आपको बता दिया गया है, आप देख सकते हैं। अगर आपको कलेक्टर एसपी बनना है तो इन प्रश्नों के उत्तर बताओगे तो बन जाओगे, नहीं तो नहीं फिर बता पाओ। सबसे पहले देखेंगे हम पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन को महारत्न का दर्जा दिया गया है, तो हाल ही में किस कंपनी को दिया गया ये पूछा जा सकता है। तो आपको याद रखना है, हाल ही में सरकार ने राज्य स्वामित्व वाली पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन लिमिटेड को क्या किया है, राज्य जो महारत्न कंपनी का दर्जा दिया हुआ। क्या हुआ था मित्रों कि ये आप लोगों को दिख नहीं रहा था, इसलिए मैंने इसका कलर बदल दिया है जिससे आप लोग देख सकें, ठीक है। तो चलिए हमने आपको बता दिया पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन को महारत्न कंपनी का दर्जा दिया गया है। इससे संबंधित आदेश वित्त मंत्रालय के तहत सार्वजनिक, किसके वित्त मंत्रालय के तहत सार्वजनिक उद्यम विभाग, पूछा जा सकता है सार्वजनिक उद्यम विभाग किस मंत्रालय के तहत आता है या अधीन आता है, तो वित्त मंत्रालय के अधीन आता है। पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन महारत्न कंपनियों की प्रतिष्ठित श्रेणी में प्रवेश करने वाली देश की ग्यारहवीं एवं राज्य स्वामित्व वाली इकाई बन गई है। ज्ञात हो कि इस श्रेणी में पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन के अलावा ONGC, Indian Oil Corporation, Steel Authority of India, SAIL जैसी विशिष्ट कंपनियों को भी शामिल किया गया है। याद रखिएगा, फुल फॉर्म पूछा जा चुका है कई बार, सेल का फुल फॉर्म याद रखिएगा, Steel Authority of India Limited हो जाएगा, ओएनजीसी का फुल फॉर्म हो जाएगा ऑयल इंडिया कॉरपोरेशन लिमिटेड भी, ओएनजीसी भी आप देख सकते हैं, ये ऑयल इंडिया कॉरपोरेशन लिमिटेड एक अलग कंपनी आपको देखने को मिलेगी। महारत्न कंपनियों के बारे में हम चर्चा कर लेते हैं, तो ये क्वेश्चन भी आता है, निम्नलिखित में से कौन सा सी महारत्न कंपनी नहीं है, महारत्न का दर्जा नहीं दिया गया है। तो प्रमुख बिंदु बात करेंगे हम महारत्न कंपनियों के बारे में, महारत्न का दर्जा। तो महारत्न जो व्यवस्था शुभारंभ दो हज़ार दस में सार्वजनिक क्षेत्र के बड़े उद्यमों की वैश्विक दिग्गज वाले बनाने के उद्देश्य से की गई थी। केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यमों सीपीएसई के आशय उन कंपनियों से है जिनमें केंद्र सरकार का या अन्य सीपीएसई की हिस्सेदारी लगभग इक्यावन परसेंट या इससे परसेंट अधिक होती है। महारत्न का दर्जा उस कंपनी को दिया जाता है जिसे लगातार बीते तीन वर्षों में पाँच हज़ार करोड़ रुपए से अधिक शुद्ध लाभ प्राप्त किया हो अथवा बीते तीन वर्षों के लिए उसका औसत वार्षिक कारोबार पच्चीस हज़ार करोड़ रुपए था या फिर बीते तीन वर्षों में उसके लिए औसत वार्षिक शुद्ध मूल्य पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए हो, यानी लाभ तकरीबन पाँच हज़ार करोड़ हो और अगर उसका औसत वार्षिक कारोबार पच्चीस करोड़, पच्चीस हज़ार करोड़ वर्ष, पच्चीस हज़ार करोड़ हो और अगर जो विशुद्ध शुद्ध मूल्य पंद्रह हज़ार करोड़ होना चाहिए। याद रखिएगा पाँच हज़ार करोड़, पच्चीस हज़ार करोड़, पाँच हज़ार करोड़ लाभ, पच्चीस हज़ार करोड़ विशुद्ध और पंद्रह हज़ार करोड़ विशुद्ध जो वार्षिक शुद्ध मूल्य होना चाहिए। इसके अलावा केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यमों के लिए भारतीय स्टॉक एक्सचेंज में सूचीबद्ध होने के हेतु नवरत्न का दर्जा प्राप्त करना अनिवार्य है, यानी कि जिसको अगर महारत्न का दर्जा चाहिए तो उसे नवरत्न का दर्जा मिलना अनिवार्य है। सरकार ने सीपीएसई को महारत्न, नवरत्न और मिनीरत्न का दर्जा देने के लिए मानदंड निर्धारित किए हुए हैं। क्या सरकार ने सीपीएसई यानी केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यमों, कौन देता है महारत्न, नवरत्न और मिनी रत्न का दर्जा? तो याद रखिएगा केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यम के द्वारा इन तीनों का दर्जा दिया जाता है और उसको लिए मानदंड निर्धारित किए गए हैं। महारत्न के मानदंड तो मैंने आपको बता दिए हैं, पाँच हज़ार करोड़ का क्या होना चाहिए, लाभ होना चाहिए, पिछले तीन वर्ष का वार्षिक कारोबार पच्चीस हज़ार करोड़ का हो और वार्षिक शुद्ध मूल्य पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए होना चाहिए। इसके बाद पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन की अगर बात करें तो वर्ष उन्नीस सौ छियासी में स्थापित पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन विद्युत मंत्रालय के प्रशासनिक नियंत्रण के तहत बिजली क्षेत्र हेतु समर्पित व्यापक बुनियादी अवसंरचना वित्त कंपनी है। क्या है ये, याद रखिएगा, पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन क्या है, विद्युत मंत्रालय के प्रशासनिक नियंत्रण के तहत बिजली क्षेत्र हेतु समर्पित व्यापक बुनियादी अवसंरचना वाली वित्त कंपनी है, उन्नीस सौ छियासी में स्थापित हुई थी। और इसका अधिक महत्व बात करें तो अधिक वित्तीय एवं परिचालन क्षमता। इसके पश्चात विलय एवं अधिग्रहण संबंधी शक्तियों के अलावा पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन एक परियोजना में पाँच हज़ार करोड़ रुपए या अधिक निवलय अधिक निवल मूल्य का पंद्रह परसेंट तक निवेश कर सकता है। नवरत्न या मिनीरत्न के लिए यह क्रमशः एक हज़ार और पाँच सौ करोड़ है, यानी कि जो महारत्न है उसके लिए पंद्रह सौ और जो पाँच हज़ार है, सॉरी, जो महारत्न है उसके लिए पाँच हज़ार, जो नवरत्न है उसको एक हज़ार और जो मिनी रत्न है उसको पाँच सौ करोड़ रुपए निवेश कर सकती है। पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन बोर्ड कर्मियों एवं मानव संसाधन प्रबंधन एवं प्रशिक्षण से संबंधित योजनाओं की संरचना और कार्यान्वयन भी कर सकता है। इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे यही है कि कौन इसको दर्जा देता है ये पूछा जा सकता है, किस मंत्रालय के अधीन आता है ये पूछा जा सकता है, कौन सा एक वो आयोग कार्य जो आयोग जो कार्यालय उसके तहत दिया जाता है वो कार्यालय किस मंत्रालय के अंदर आता है ये दिया जा सकता है, और ये कौन कौन दर्जा देता है ये मालूम होना चाहिए, कौन कितना कितना निवेश कर सकती है। महारत्न कंपनियां पाँच हज़ार करोड़, मिनी रत्न कंपनियां नहीं नवरत्न कंपनियां एक हज़ार करोड़ और मिनी रत्न कंपनियां पाँच सौ करोड़, ऐसे आपको दिमाग में रख लेना है, ठीक ना, भूलिएगा नहीं। और ये उन्नीस सौ छियासी में स्थापित की गई थी। प्रतिस्पर्धी वित्त पोषण प्रदान करना, इस निर्णय के माध्यम से पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन बिजली क्षेत्र हेतु अधिक प्रतिस्पर्धी वित्त प्रदान करने में सक्षम होगी, जो सभी के लिए चौबीस गुणे सात सस्ती और विश्वसनीय बिजली उपलब्ध कराने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा।
सरकार के एजेंडे को मजबूती अगर बात करें तो महारत्न के दर्जे के साथ साथ प्राप्त शक्तियां पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन को राष्ट्रीय अवसंरचना पाइपलाइन के तहत वित्त पोषण के सरकार के एजेंडे को आगे बढ़ाने में मदद करेगी। और साथ ही इस साथ ही इससे वर्ष उन्नीस सॉरी साथ ही वर्ष 2030 तक दो चालीस परसेंट हरित ऊर्जा को, यानी कि 40 परसेंट तक हरित ऊर्जा 2030 तक की बात कही गई है। और 3 लाख करोड़ रुपए से अधिक के परिव्यय के साथ नई संशोधित वितरण क्षेत्र योजना को प्रभावी निगरानी एवं कार्यान्वयन में भी मदद की जाएगी एवं मिलेगी। ये इंपॉर्टेंट बात है जो आपको दिमाग में रखना है, क्योंकि मित्रों बहुत ज़रूरी होता है आपके जो क्वेश्चन पेपर में आते हैं क्वेश्चन, उनके पॉइंट ऑफ व्यू से ही हम आपको पढ़ाते हैं और इसी लेवल का हम आपको यहाँ पे जो स्टडी मटेरियल होता है वो अवेलेबल कराते हैं। और साथ ही साथ बता दें, जब भी आपको कहा जाए कि आप एमसीक्यू लगाइए तो लगाइएगा ज़रूर, और अगर आप हो सके तो हमारी मदद कर सकें तो बहुत खुशी होगी हमें, क्योंकि अभी थोड़ी हम परिस्थितियाँ मेरी थोड़ी ख़राब चल रही हैं, क्या है थोड़ा मेरा समझ पा रहे होंगे, मैंने बताया भी था आप लोगों को। जितना भी आपसे बन सके तो ज़रूर कीजिएगा, जिससे कि मैं थोड़ा आप लोगों को पढ़ाने में मोटिवेट रहूँ, क्योंकि आपको मालूम है यूट्यूब से मुझे कोई अर्निंग नहीं है, तो मैं थोड़ा डीमोटिवेट रहता हूँ और फिर घर से भी दबाव है कि तुम क्यों कर रहे हो जब कुछ नहीं हो रहा है, तो समझ पा रहे होंगे आप मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, ठीक ना। चलिए तो अब बात करेंगे हम फ्लावर स्कॉर्पियन फिश की। ये फ्लावर स्कॉर्पियन फिश आप बाजू में देख पा रहे होंगे इसकी शक्ल। तो हाल ही में फ्लावर स्कॉर्पियन फिश नामक मछली की एक प्रजाति केवल प्रशांत, जो केवल प्रशांत महासागर में पाई जाती थी, कहाँ पाई जाती थी? प्रशांत महासागर में पाई जाती थी, हिंद महासागर में खोजी गई। यानी कि पूछा जाए फ्लावर स्कॉर्पियन फिश कहाँ पाई जाती थी, तो मुख्य रूप से प्रशांत महासागर, लेकिन अभी हिंद महासागर में भी देखी गई है। ग्लोबल वार्मिंग के कारण सम ग्लोबल वार्मिंग के कारण समुद्र के तापमान में वृद्धि ने इस प्रजाति को विभिन्न क्षेत्रों में प्रवास हेतु आकर्षित किया है। यानी कि ग्लोबल वार्मिंग से जो तापमान वृद्धि हो रही है उस कारण से ये मछली को क्या किया है, प्रवास मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान जाने के लिए क्या किया है, मजबूर किया है या आकर्षित किया हुआ है। प्रमुख बिंदु की बात करें तो देखिएगा इसके बारे में, तो रे फिनिश मछली को क्रम में से संबंधित है, जिसे स्कॉर स्कॉर्पिनिफॉर्म के नाम से भी जाना जाता है, जो लगभग एक सदी पहले उन्नीस सौ उनतीस में जापान के दूर प्रशांत महासागर में खोजा गया था। स्कॉर्पिनोफॉर्म बिच्छू मछली, बिच्छू मछली स्कॉर्पियन आपने सुना होगा, स्कॉर्पियो गाड़ी भी सुनी होगी। मछली परिवार की सब मछलियाँ समुद्र के सबसे जहरीले जानवरों में से एक हैं। इस प्रजाति के सिर शरीर से तुलनात्मक रूप से बड़ा एवं लंबा होता है। मछली की अगर लंबाई की बात करें तो 75 से 127 मिलीमीटर तक होती है, जबकि शरीर की चौड़ाई 14 से 22 मिलीमीटर तक होती है। स्कॉर्पियन फिश अपने धब्बेदार रंग पैटर्न के कारण मूंगा एवं चट्टानों परिवेश के साथ पूरी तरह घुल मिल होती है। यानी इसका कलर एक ऐसा होता है कि इसको कोई पहचान नहीं सकता है कि ये क्या मछली है कि एक मूंगा या चट्टान है, क्योंकि आपको मालूम है समुद्र में मूंगा या चट्टान भी रंगीन कलर के होते हैं, जिस कारण से इसको पहचाना नहीं जा सकता। और यही एक जहरीली मछली है फ्लावर स्कॉर्पियन फिश। हाल ही में कहाँ खोजी गई थी? याद रखना हिंद महासागर में देखने को मिली है। मुख्य रूप से कहाँ पाई जाती है? तो प्रशांत महासागर में पाई जाती है।
प्राकृतिक आवास की बात करें तो देखिए प्राकृतिक आवास इसका प्रशांत महासागर में है, लेकिन इसकी सीमा का विस्तार अब दक्षिण उत्तर पश्चिमी प्रशांत से हिंद महासागर तक हो गया है। स्कॉर्प सॉरी स्कॉर्पिनीफॉर्मिस, हाँ स्कॉर्पिनीफॉर्मिस लिखा हुआ है, क्या देखो स्कॉर्पीफॉर्मिस, स्कॉर्पी, स्कॉर्पिनीफॉर्मिस लिखा है, क्या लिखा है स्कॉर्पिनीफॉर्मिस। इसे मेल चिकड फिश भी कहा जाता है तथा छोटी मछलियों के समूह में इसकी किसी एक समूह की प्रत्येक मछली के गलफड़े की अस्थियों का विशेष संरचना होती है। ये दुनिया के सभी महासागरों में पाई जाती हैं। माना जाता है कि ये गर्म समुद्री जल में उत्पन्न हुए थे, लेकिन उन्होंने समशीतोष्ण और यहाँ तक कि आर्कटिक और अंटार्कटिक समुद्रों के साथ उत्तरी गोलार्ध के ताजे जल को भी अपना निवास स्थान अनुकूल बना लिया है। ये नहीं पूछा जाता है, लेकिन ये पूछा जाएगा आपको कि जो अभी हाल ही में मछली मिली है flower scorpion fish, flower scorpion fish जो है अभी मुख्य रूप से उसका जो निवास स्थान कहाँ है, तो प्रशांत महासागर, खोजी कहाँ गई है, हिंद महासागर में। ठीक, बात करेंगे हम राष्ट्रीय आपदा जोखिम न्यूनीकरण दिवस की। तो विश्व स्तर पर आपदा न्यूनीकरण एवं इसके कारण उत्पन्न होने वाले जोखिम को कम करने के लिए, कम करने के बारे में जागरूकता को बढ़ावा देने हेतु प्रतिवर्ष तेरह अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय आपदा जोखिम न्यूनीकरण दिवस का आयोजन किया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय आपदा जोखिम न्यूनीकरण दिवस की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ नवासी में दुनिया भर में आपदा न्यूनीकरण की संस्कृति को बढ़ावा देने हेतु संयुक्त राष्ट्र महासभा यूएनजीए के आह्वान के बाद की गई थी। इस वर्ष अंतर्राष्ट्रीय संपदा, याद रखिएगा कब की गई थी ये पूछा जा सकता है तो भूलिएगा नहीं, उन्नीस सौ नवासी में दुनिया के भर में आपदा न्यूनीकरण की संस्कृति को बढ़ावा देने हेतु की गई थी। और इस वर्ष अंतर्राष्ट्रीय आपदा जोखिम की थीम है विकासशील देशों के लिए उनके आपदा जोखिम और आपदा नुकसान को कम करने हेतु अंतर्राष्ट्रीय सहयोग। ये बड़ी थीम है, याद कर सकते हैं, विकासशील देशों के लिए उनकी ये बड़ी थीमें नहीं आती, इतनी बड़ी थीम नहीं आती। खैर यूपीएससी है वो कहता है हम तो सब देंगे, तो याद रखिएगा विकासशील देशों के लिए उनके आपदा जोखिम और आपदा न्यूनीकरण को कम करने हेतु अंतर्राष्ट्रीय सहयोग। यह थीम जलवायु परिवर्तन को मुकाबला करने हेतु वर्ष 2015 में पेरिस समझौते को पूरा करने के लिए आवश्यकता पर जोर देती है। जलवायु परिवर्तन को लेकर किसी विशिष्ट कार्रवाई के अभाव में विकासशील देशों को भविष्य में और अधिक चरम मौसम की घटनाओं का सामना करना पड़ सकता है, जो मृत्यु दर को बढ़ा सकती है और महत्वपूर्ण बुनियादी अवसंरचना को प्रभावित कर सकती हैं। ऐसी स्थिति को बेहतर नियोजन और जोखिम के प्रति जागरूकता के माध्यम से प्राकृतिक एवं मानव निर्मित आपदाओं से उत्पन्न जोखिमों को काफ़ी हद तक कम किया जा सकता है, ये बात यहाँ पे कही गई है, याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं। पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन को महारत्न का दर्जा भी आपको बता दिया गया है, तो घबराने की जरूरत नहीं है। आपको बताया गया महारत्न का दर्जा कैसे दिया जाता है। बात करेंगे हम अमित खरे के बारे में। तो हाल ही में पूर्व आईएएस अधिकारी अमित खरे को प्रधानमंत्री के सलाहकार नियुक्त किया गया है। कार्मिक एवं प्रशिक्षण विभाग द्वारा इस संबंध में जारी अधिसूचना के मुताबिक प्रधानमंत्री के सलाहकार के रूप में अमित खरे की नियुक्ति दो वर्ष के लिए की गई है। ज्ञात हो कि अमित खरे उन्नीस सौ पचासी में बिहार और झारखंड कैडर के अधिकारी हैं। उन्होंने दिसंबर 2019 में शिक्षा मंत्रालय उच्च के सचिव का पदभार ग्रहण किया था और इन्हीं की देखरेख में उनतीस जुलाई 2020 को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को मंजूरी दी थी।
यानी अभी हाल ही में प्रधानमंत्री के सलाहकार किसे नियुक्त किया गया? तो अमित खरे को नियुक्त किया गया है। ये आईएएस थे उन्नीस सौ पचासी के बैच के। अंतर्राष्ट्रीय ई कचरा दिवस के बारे में अगर हम बात करें तो चौदह अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय ई कचरा दिवस के रूप में मनाया जाता है। साथ ही साथ अंतर्राष्ट्रीय ई कचरा दिवस का आयोजन किया जाता है और इस दिवस का शुरुआत वेस्ट इलेक्ट्रिकल, याद रख सकते हैं full form, waste electrical and electronic forum द्वारा वर्ष 2018 में की गई थी। और कंप्यूटर और उससे संबंधित अन्य उपकरण और टीवी, वॉशिंग मशीन जैसे फ्रिज जैसे घरेलू उपकरणों को एवं कैमरे, फ़ोन एवं उससे जुड़े अन्य उत्पाद का जब चालन उपयोग से बाहर हो जाते हैं तो संयुक्त रूप से एक कचरे की संज्ञा दी जाती है। यानी ई कचरा का मतलब ये नहीं कि तुम ऑनलाइन कचरे की बुकिंग कर लो कि कचरा हमारे यहाँ कचरा डाला हुआ है ऑनलाइन ले जाओ, नहीं। ई कचरे का मतलब जो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, चाहे आपका मोबाइल हो, चाहे आपका चार्जर हो, चाहे आपकी टीवी, वॉशिंग मशीन, फ्रिज जो भी हो, उसको जो उपयोग नहीं होता है, टूट जाता है, फूट जाता है, वो कहलाता है ई कचरा। चौदह अक्टूबर को जुलाई 2020 को संयुक्त राष्ट्र विश्वविद्यालय द्वारा एक रिपोर्ट जारी की गई जिसमें बताया गया कि वर्ष 2020 और 2030 की अवधि में वैश्विक ई कचरे के तकरीबन 38 प्रतिशत तक की बढ़ोतरी हो सकती है। और आंकड़े की माने तो भारत ने वर्ष 2019 में तीन दशमलव दो मिलियन टन ई कचरा उत्पन्न किया था। केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के अनुसार भारत 312 पंजीकृत ई कचरा पुनर्चक्रण करता है, जिनकी क्षमता प्रतिवर्ष पढ़ेंगे, चलो इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख सात लाख बयासी हजार अस्सी दशमलव बासठ टन ई कचरे का प्रबंधन करता है। याद रखिएगा कब मनाया जाता है मित्रों, तो चौदह अक्टूबर को मनाया जाता है, याद रख सकते हैं, ठीक ना। इस दिवस की शुरुआत किसने की, किसके द्वारा, तो W E E F waste electrical and electronic forum द्वारा वर्ष 2018 में की गई थी, भूलिएगा नहीं। बात करेंगे हम थोड़ा बहादुर शाह जफर प्रथम के बारे में। आज इनकी एनिवर्सरी थी माने चौदह तारीख को, तो आपको सोचने वाली बात है कि इनकी एनिवर्सरी है और आप लोगों ने इनकी एनिवर्सरी में इनको विश नहीं किया, करना चाहिए था। तो चलिए आज हम विश करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे बहादुर शाह जफर द्वितीय का, जो बहादुर शाह जफर प्रथम है, ये द्वितीय नहीं है मित्रों, याद रखिएगा प्रथम है ये। तो इनका जन्म चौदह अक्टूबर सोलह सौ तैंतालीस को बुरहानपुर मध्य प्रदेश में हुआ था। बहादुर शाह प्रथम मुगल सम्राट औरंगजेब के नवाब और नवाब बाई का बड़ा सबसे बड़ा पुत्र था, जिसका वास्तविक नाम कुतुबुद्दीन मोहम्मद मुअज्जम था। क्या था? कुतुबुद्दीन मोहम्मद मुअज्जम था। औरंगजेब उसे शाह आलम भी कहकर बुलाते थे। शाह बेखबर के नाम से भी जाना जाता था। मोहम्मद बहादुर शाह प्रथम को सन सोलह में दक्षिण के दक्कन पठार क्षेत्र और मध्य भारत में पिता का प्रतिनिधि बनाकर भेजा गया। सोलह सौ तिरासी में और सोलह सौ चौरासी में दक्षिण बम्बई यानी वर्तमान बम्बई गोवा के पुर्तगाली इलाकों में मराठों के खिलाफ सेना का नेतृत्व किया। अंग्रेजों ने 1707 में मृत्यु के बाद बहादुर शाह और उसके तीन भाइयों को मुगल बादशाह बनाने के लिए उत्तराधिकारी का युद्ध हुआ था। और मई 1707 में लाहौर के उत्तर में स्थित शाहुद्दौला नामक पुल पर, ये शाहुद्दौला पुल कहाँ है? लाहौर पाकिस्तान में है। पुल पर अपने बहादुर शाह के नाम का भारत का सम्राट घोषित किया था। और बहादुर शाह की ने गद्दी की बेटी मुनीम खां को अपने वजीर नियुक्त किया और अंग्रेजों के समय वजीर असद खां को वकील ए मुतलक, ये इंपॉर्टेंट है।
असद खां को वकील ए मुतलक का पद दिया था, ये इंपॉर्टेंट है। और उसके बेटे जुल्फी जुल्फी जुल्फिकार खां ने जुल्फिकार खां को उसने मीर बख्शी बनाया। बहादुर शाह प्रथम ने जिस तरह अपने दरबार में पदों और ओहदों के वितरण किया, उससे उसके दरबार में षड्यंत्र का सिलसिला शुरू हो गया और दरबार में दो दल अपने दो दल बन गए थे, ईरानी दल और तुरानी दल। ईरानी दल शिया मत को मानने वाला था, याद रख सकते हैं आप, और जो इसमें असद खां और उसके बेटे जुल्फिकार खां जैसे सरदार थे। तुरानी दल सुन्नी मत के समर्थन में था, जिसमें चिनकिलीच खां और सिरफरोज गजीउद्दीन जंग जैसे लोग जो लोग उसमें शामिल थे। अगर जजिया कर की बात करें तो बहादुर शाह प्रथम ने जजिया कर को समाप्त नहीं किया था, इंपॉर्टेंट बात है, और इसे उदार जरूर बना दिया था। अपने छोटे से शासन शासनावधि के दौरान बहादुर शाह ने संगीत को नए सिरे से समर्थन भी किया। इंपॉर्टेंट जो हाईलाइट कर रहा हूँ याद करिएगा। ऐसा कहा जाता है कि बहादुर शाह जो प्रथम बहादुर शाह प्रथम के विषय में प्रसिद्ध लेखक सर सिडनी ओवन ने लिखा है कि सर सिडनी ओवन का नाम याद रखिएगा कि अंतिम मुगल सम्राट था जिसके विषय में कुछ अच्छे शब्द कहे जा सकते हैं। इसके पश्चात मुगल साम्राज्य की तीव्रगामी और पूर्ण पतन मुगल सम्राटों की राजनीति तुच्छतापूर्ण और शक्तिविहीन द्योतक था। 27 फरवरी 1712 को लाहौर में शालीमार बाग, याद करिएगा पूछा जा चुका है कहाँ मरे थे, तो शालीमार बाग में पुनर्निर्माण करते हुए बहादुर शाह की मौत हो गई और उसकी कब्र मेहरौली में तेरहवीं शताब्दी की सूफी संत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की दरगाह के निकट शाह आलम द्वितीय और अकबर द्वितीय के साथ मोती मस्जिद में ही है। यानी कि पूछा जा सकता है कि मोती मस्जिद में किन किन की कब्र है भैया, तो याद करिएगा मुगल बादशाह बहादुर शाह प्रथम की, जिनको और क्या नाम से जाना जाता था, तो भाई कुतुबुद्दीन मोहम्मद मुअज्जम नाम भी था, शाह बेखबर भी उनका नाम था, शाह आलम भी उनको कहा जाता था। तो देखिए मेहरौली में उनकी कब्र है। किस किस की कब्र है मेहरौली में? सूफी संत की, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की दरगाह के निकट, और शाह आलम द्वितीय और अकबर द्वितीय जो हैं उन सभी की कब्र के साथ मोती मस्जिद में जो बहादुर शाह प्रथम थे उनकी भी वहीं पर कब्र बनाई गई है। याद रखिएगा जन्म हमारे मध्य प्रदेश की बुरहानपुर में हुआ है। अगर आपको मालूम नहीं है तो नेट पर सर्च कीजिएगा बुरहानपुर कहाँ पर है, मध्य प्रदेश में। तो मिलते मित्रों आप लोग इनकी शक्ल भी देख सकते हैं, ऐसे थे राजा महाराजा जो बहादुर शाह प्रथम है। और मैंने कल एक क्वेश्चन पूछा था आपको, भारत का अंतिम मुगल सम्राट कौन था? तो बहादुर शाह जफर द्वितीय भारत के अंतिम मुगल सम्राट थे। आपको मालूम हो अठारह सौ सत्तानवे की क्रांति में उनको घोषित किया गया था, भूलेगा नहीं। और मित्रों शाम को छः बजे याद रखिएगा, छः से सात साढ़े सात बज जाएंगे, क्योंकि आपको मालूम है आज काली जी का विसर्जन है, तो आठ बजे से काली जी भी देखने के लिए आप जाएंगे। इसलिए मैंने कहा कि भाई छः से कराएंगे, सात तक, आठ तक, साढ़े सात बज जाएंगे, फिर आप लोगों को क्लास छुट्टी कर देंगे, तो आप लोग भी छुट्टी और आप लोग भी काली जी देखिएगा और सब देखिएगा। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट क्लास में, और मदद कर सकें तो मदद जरूर कीजिएगा, बता देंगे हम क्या मदद करना चाहेंगे आप लोग, तो आपकी इच्छा है जैसी आप मदद कर सकें करिएगा ज़रूर। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद। आप लोगों के लिए एक बार फिर विजयदशमी की बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत बधाई। तो अच्छे से पढ़ाई कीजिए, अच्छे से काली जी देखिए। धन्यवाद, thank you.